हेलो फ्रेंड, NCERT का आज हम लोग कवर करेंगे। NCERT 6 है हिस्ट्री का। NCERT 6 हिस्ट्री का आज का जो अध्याय है 5 है। ऑलरेडी हम 4 तक अध्याय तक कर चुके हैं, आज हम लोग 5 में आए हैं। और आज का टॉपिक है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य के ऊपर। तो जितने पॉइंट इस पे बनेंगे आज कवर करेंगे। तो आप सभी जानते हैं कि NCERT कितना महत्वपूर्ण हो जाता है सभी एग्जाम के लिए। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब, लाइक और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, पुरोहित, पुरोहितों ने वर्ण को 4 भागों में बांटा और सभी वर्णों को अलग-अलग कार्यों करने के लिए दिया। तो सबसे पहला देख लेते हैं कि पहला वर्ण में रखा गया ब्राह्मणों को, दूसरा में शासकों को और तीसरा में विश्व या वैश्य को, चौथा में क्षुद्रों को। ब्राह्मणों के अनुसार अलग-अलग कार्यों निर्धारित किए गए। तो जो शासक थे उनका काम क्या होता था? सबसे पहले शासकों को दोस्तों क्षत्रिय भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? क्षत्रिय भी कहा जाता था। और क्षत्रिय या शासकों का काम था जो युद्ध का काम होता था उनको देखभाल करना और युद्ध को संभालना क्षत्रियों का काम होता था और शासकों का काम होता था, दोनों इक्वल ही है। और लोगों की रक्षा करना, तो दो पॉइंट आपके एग्जाम में बन सकते हैं। युद्ध और रक्षा करने का काम किसको सौंपा गया था? तो शासकों को सौंपा गया था वर्ण के आधार पे। अब बात कर लेते हैं विष या वैश्य। विष या वैश्य का काम क्या निर्धारित किया गया था? तो विष या वैश्य का काम निर्धारित हुआ था कि कृषक जो होते थे, पशुपालक होते थे, व्यापारी होते थे, इसके अंदर आते थे और जो कृषि का काम होता था, पशुपालन का काम होता था, व्यापारी का काम होता था, तो इनको इनके अंदर देखभाल करते थे, विष या वैश्य करते थे और यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। विष या वैश्य को यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था। तो ये दो पॉइंट जो कि आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट है क्षुद्र। क्षुद्रों का क्या काम होता था? क्षुद्रों को सबसे नीचे रखा गया है और क्षुद्रों का काम जो कि अन्य सेवाओं या तीनों वर्णों जो हो है, ये ब्राह्मण, शक और विष या वैश्य, ये तीनों को सेवा करना क्षुद्रों का काम होता था और प्राप्त नहीं था, अनुष्ठान करने का प्राप्त इनको नहीं था, अनुष्ठान नहीं कर सकते थे। और औरतों को क्षुद्र के समान रखा गया है। क्षुद्रों में कहा गया है कि अनुष्ठान नहीं करना है, औरतों को शूद्र, क्षुद्र के समान कहा गया है क्षुद्र में, ठीक है। तो ये पॉइंट आप याद रख सकते हैं। वर्ण को चार भागों में बांटा गया है, ब्राह्मण, शासकों, विष या वैश्य और क्षुद्र। अब बात कर लेते हैं दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि ये आपको समझ में आ गया होगा।
अब बात करते हैं जनपद। जनपद क्या होता था? तो जनपद यज्ञों को करने वाले राजा अब दोस्तों जन से जन से जन के राजा न होकर जनपदों के राजा माने लगे। तो जन माने क्या होता था? समूह होता था। याद होगा कि सबसे पहले जन आया, उसके बाद जनपद आया, उसके बाद महाजनपद आता है। तो महाजनपद के बारे में हम लोग नेक्स्ट में पढ़ेंगे, इसी वीडियो में पढ़ेंगे आगे। तो दोस्तों बताइए कि जन का अर्थ क्या हुआ? जन में बसने की जगह, जनपद का अर्थ हुआ क्या? जन में बसने की जगह। तो पुरातत्वविदों ने बहुत सारे खुदाई किए जहां से यह तीन प्रमुख जनपद मिले हुए हैं। तो पहला दिल्ली में पुराना किला, उसके बाद उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर, एटा के पास अंतरंजी खेड़ा, यह तीन प्रमुख स्थल मिले हुए हैं जनपद में। और इतना ही नहीं दोस्तों, पुरातत्वविदों ने खुदाई जब करवाया तो वहाँ से लोगों के झोपड़ी में रहने का जो साक्ष्य मिलते हैं और जानवरों को पालने का भी साक्ष्य मिलते हैं। और बात कर लेते हैं, वे लोग चावल, गेहूं, धान, जौ, दाल, गन्ना, तिल, सरसों जैसी फसल उगाते थे। तो इतना डेवलप कर चुके थे जन के लोग। अब देखिए, और वो लोग जो कि बर्तन भी बनाते थे, कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्री धूसर पात्र टाइप के कुछ बर्तन मिले हैं। जो चित्री धूसर पात्र टाइप के बर्तन था, ज़्यादातर थालियाँ और कटोलियाँ मिली हुई है। तो अब हम लोग ज, ज, जनपद के ऊपर बात कर लिए, अब आते हैं महाजनपद क्या होता था। तो दोस्तों थोड़ा आ, मुझे गला में प्रॉब्लम है, आपको अगर आ, वीडियो साफ या क्लियर आवाज़ नहीं अगर पहुँचे तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। चलिए, महाजनपद, कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। आपको दोस्तों या और दोस्तों आप पढ़े भी होंगे तो आपके पास NCERT बुक है तो आप देख सकते हैं जो जो महत्वपूर्ण पॉइंट है यह एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट है और आपको जानना भी चाहिए ये सब पॉइंट। और दोस्तों जो अधिकतर महाजनपद की राजधानी होती थी वह किलेबंदी की गई होती थी। तो किलेबंदी का अर्थ हुआ, अर्थात किलेबंदी से हम समझ सकते हैं कि जो उस समय के चारों ओर ओर से घेरा टाइप के बना दिया गया था। और घेरा क्या चीज़ का था, जैसे जिसको हम बाउंड्री वाल बोलते हैं, तो चारों ओर से लकड़ी का, ईंट का, पत्थर का ऊंची दीवार बनाई गई थी। तो इस टाइप के कुछ उस समय था।
अब देखिए यहाँ पे हम लोग बात कर लेते हैं दोस्तों महाजनपद में जो जन, जन में, जनपद में, महाजनपद में आते हैं तो राजा यहाँ पर जो सेना रखने की, रखने की यहाँ पे शुरू कर लेते हैं और जो सेना का वेतन भत्ता है वह देना भी शुरू हो जाता है। तो महाजनपद में आप देखेंगे कि राजा जो आते हैं वहाँ से, अ, अ, सेना रखने रखते हैं, गार्ड टाइप के तरह से रक्षा करते हैं, और यहाँ पे जो राजा है वह सेना रखते हैं, ठीक है। तो इस टाइप के महाजनपद में देखने को मिलता है। और जो सिपाही होते थे वह नियमित वेतन देकर पूरे साल का उसको खरीद लेते थे। आज हम लोग कोई बोलेगा कि एक साल के लिए हम खरीद, खरीदना चाहते हैं तो, तो आप जाएंगे? नहीं जाएंगे, क्योंकि आप, आप, आप एक, एक दिन काम करेंगे, दो दिन काम करेंगे और एक महीना काम करेंगे, दो महीना काम करेंगे, उसके बाद घर जाएंगे अपना। तो उस समय का ऐसा नहीं था, एक साल के लिए पूरे खरीद लिया जाता था, इस टाइप के कुछ था। और उसके बदले में कुछ भुगतान भी किया जाता था आहत सिक्के के तौर पे, ठीक है, NCERT के अनुसार दोस्तों। और NCERT के अनुसार देखेंगे कि महाजनपद में कर भी जो लागू हो गया था, तो NCERT में जो, अ, दिया गया है वही इसमें बताया गया है, तो आप लोग देख सकते हैं NCERT बुक में भी जो उपज का एक बटा छः हिस्सा जो होता था वह निर्धारित किया गया था, देना था। और जो कारी, अ, कारीगरों के ऊपर, अ, प्राय श्रम, श्रम, श्रम माने काम, अ, काम कर कर चुकाते थे। जैसे बात करें बुनाकार, लोहार या सुनार होते थे, वह, अ, उन पर तो कर नहीं लगाया जा सकता था। और जो कृषि, मान के चलो कृषि हम लोग कुछ उपजाएं, ठीक है, तो उसमें से जो हिस्सा जैसे बंटवारा नहीं टाइप के होता था कि हाँ, अ, इतना में से आपको इतना अनाज ले लेना है, उसी टाइप का, आ, कृषि आप करते हैं तो उस टाइप को दे सकते हैं। जैसे आप, जैसे आप बुनाकार है, लोहार है, सुआ, सुनार है, तो इसमें कैसे, अ, बंटवारा होगा? तो इस टाइप का जो, अ, कारीगर थे, बुनकार थे, लोहार थे, तो उनको जो होता था राजा के लिए काम एक महीने में एक दिन काम करना पड़ता था, ठीक है, श्रम काम कर कर वह चुकाते थे अपना कर। पशुपालकों को जानवरों के उसके उत्पादन के रूप में, व्यापारियों को सामान खरीदने बेचने के रूप में कर देना पड़ता था। अब हम लोग देख लेते हैं दोस्तों, कृषि में बहुत बड़े परिवर्तन आए महाजनपद में काल में। और जो कृषि के, अ, दो क्षेत्र में बहुत बड़े परिवर्तन आए थे, तो पहला है जो हल का जो फाल था वह लोहे के बनने शुरू हो गए। पहले जो लकड़ी का बनता था अब लोहे के बनने शुरू हो जाते हैं महाजनपद में काल में। और देखते हैं लो, लोग जो है धान के पौधे का रोपण भी शुरू कर लेते हैं, धान के पौधे लगाना भी शुरू कर लेते हैं।
अब आते हैं दोस्तों मगध। तो मगध से आप लोग हूबहू परिचित होंगे। मगध लगभग दो साल के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया। दो साल के भीतर मगध महत्वपूर्ण शक्तिशाली जनपद बन के उभरा। और दोस्तों आप सभी जानते हैं कि गंगा और सोन के बीच में जो होता था वह मगध से होकर बहती थी गंगा और सोन नदी। और मगध के दो शक्तिशाली राजा हुए थे, शासक हुए थे, बिंबिसार और अजातशत्रु या अजातशत्रु ही बोल सकते हैं, महापद्मनंद। ये महत्वपूर्ण मगध के उस समय के राजा थे। और दोस्तों इतना ही नहीं, बिहार के बारे में दोस्तों हम लोग थोड़ा जान लेते हैं कि राजगृह उस समय का नाम था, अभी का नाम राजगीर है। तो कई सालों तक मगध की राजधानी भी रही है। मगध की, बिहार की राजधानी मगध भी रही है कई, आ, कई सालों तक राजधानी, बाद में पाटलिपुत्र हुआ राजधानी, ठीक है। तो ये कुछ है कि जो पूछे जाते हैं और हमको लगा इम्पोर्टेंट है, आपको बताना चाहिए, इसलिए मैं इसको नोट डाउन किया था NCERT में से। अब आते हैं दोस्तों, यहाँ पे आप देखेंगे कि जो मेसिडोनिया का जो सिकंदर राजा था वह विश्व विजय करना चाहता था, मगध को जीतना चाहता था। तो इसके ऊपर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे, ठीक है, इस पर हम लोग चर्चा नहीं करेंगे, ये बहुत लंबा चौड़ा कहानी है, इसके पर हम लोग बाद में चर्चा करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब देख लेते हैं मगध के बारे में। अब देख लेते हैं वज्जी के बारे में। वज्जी क्या होता था? तो जैसा कि मगध शक्तिशाली राजा बन गया था, उसके नज़दीक ही वज्जी था। वज्जी की राजधानी दोस्तों वैशाली होती थी, ये दोनों बिहार में पड़ता है और बिहार में यह वैशाली है। और वज्जी की राजधानी कहाँ है? वैशाली है, जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। वज्जी की राजधानी कहाँ है? वैशाली है, आप लोग याद रखिएगा और याद भी होगा। और यहाँ के एक अलग किस्म के शासन व्यवस्था देखने को मिलती है वज्जी की, और जिसमें से गण या संघ जो था दीर्घ निकाय से लिया गया है। और कई शासक यहाँ के थे, कभी-कभी एक साथ शासन करते थे। यहाँ के जो राजा गण या संघ के थे कभी-कभी एक साथ शासन करते थे, जिनको प्रत्येक व्यक्ति, अ, शासन करते थे उनको राजा बोला जाता था, प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाते थे, ठीक है। और देखिए आपको मन में आता हुआ गण या संघ क्या है, तो आइए गण या संघ क्या है इस पर देख लेते हैं। गण दोस्तों बोला जाता था शब्द का प्रयोग कई सदस्यों, सदस्यों वाले समूह के लिए किया जाता था, अर्थात, अ, शब्द का जो प्रयोग होता था गण में वह कई समूहों के लिए किया जाता था। और संघ का अर्थात संगठन या सभा के लिए प्रयोग होता था संघ। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग सम-, समझ गए होंगे। अब देखिए यहाँ पे देखते हैं जो गण और संघ था वह बुद्ध तथा महावीर से संबंधित थे। ये गण और संघ बुद्ध और महावीर से संबंधित है, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो यह रहा Chapter-5 का जो बेसिक पॉइंट है वह। और दोस्तों I hope आपको समझ में आया होगा। और हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में फिर NCERT 6 का, अ, उसमें कवर करेंगे। तो यह वीडियो कैसा लगा आप हमको ज़रूर कमेंट में बता सकते हैं। और ऐसे समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि हमको जो है, अ, बुक से पढ़ाना होगा, वो भी हमको आप लोग ज़रूर कमेंट में बता सकते हैं। तो चलिए हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।